नमस्कार, India News Sports देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं अभिषेक पांडे। इस वीडियो में बात करेंगे IPL को लेकर, IPL की लोकप्रियता को लेकर। IPL की लोकप्रियता हम सभी को पता है किस तरीके से IPL के चाहने वाले आ, हर देश में हैं, पूरी दुनिया में हैं और IPL की जो टीमों को है हर कोई उनको पसंद करता है। इस टूर्नामेंट को भी पूरे विश्व में देखा जाता है। इसी बीच आपको बता दें कि BCCI की ओर से पहले ये कहा जा चुका है कि जो आगामी IPL है इसमें हमें आठ की जगह दस टीमें देखने को मिलेंगे। जी हाँ, मौजूदा समय में अगर बात IPL को लेकर करें तो IPL में कुल आठ टीमें जो हैं वो IPL टाइटल के लिए मैदान पर उतरती हैं और आपस में भिड़ती हैं। लेकिन इस बीच अब दो और नई टीमें जो हैं उनका गठन होगा और ये टीमें IPL में हमें एक दूसरे से मुकाबला करती हुई दिखाई देंगी। अब ऐसे में लगातार इस बात को भी लेकर चर्चाएं चल रही हैं कि आखिर ये दो टीमें कौन सी होंगी और कौन सी दो नई टीमें हमें IPL में देखने को मिलेंगी, और दूसरी तरफ इस बात की भी चर्चा है कि आखिर इन दो टीमों का मालिक कौन होगा। लेकिन इसी बीच आपको बता दें कि Manchester United, ये नाम हम सभी ने सुना होगा, फुटबॉल जगत में एक बड़ा नाम है और ये टीम जो है वो पूरे विश्व में जानी जाती है। इसी बीच आपको बता दें कि Manchester United के जो मालिक हैं उन्होंने भी इंटरेस्ट दिखाया है IPL में। जी हाँ, Manchester United के जो मालिक हैं उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है IPL में टीम खरीदने को लेकर। और साथ ही साथ आपको बता दें कि कोई सोर्सेज से न्यूज़ नहीं है, Manchester United के जो मालिक हैं उन्होंने भी इस बात को लेकर कंफर्मेशन दी है, उन्होंने भी कंफर्म किया है कि हाँ, हम दिलचस्पी दिखा रहे हैं IPL में और IPL में हम अपनी टीम खरीदना चाहेंगे। खैर, फिलहाल तो टीम को लेकर कोई कंफर्मेशन सामने नहीं आई है, Manchester United की कोई टीम IPL में हिस्सा लेगी या नहीं लेगी, या Manchester United के जो मालिक हैं वो किसी टीम में अपनी सहभागिता निभाएंगे या नहीं निभाएंगे, ये क्लियर नहीं हो पाया। लेकिन इससे ये साफ तौर पर जाहिर होता है कि IPL की लोकप्रियता किस लेवल पर है और हर कोई जो है IPL में अपनी टीम बनाना चाहता है। फिलहाल के लिए इतना ही, पर देखने वाली बात यहां पर यह होगी BCCI किस तरीके से दो और नई टीमों को अगले IPL में लेकर आएगी और किस तरीके से दस टीमों के बीच मुकाबले जो हैं रोमांच भरे हमें देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए India News Sports के साथ। धन्यवाद।